उत्तराखंडी परवासी भय बंदो जी रया जागी रया लागी बडुली। देवभूमि की रे बासी दीदी भूलियो जी रया जागी रया लागी बडुली।
दोस्तों जय भारत जय उत्तराखंड। आप देख रहे हैं Pahado Ka Raahi Channel और बात हम आज करेंगे संगीत की, उत्तराखंड के कल्चर की और कई गीतों से एक हमारी बहन है जिन्होंने उत्तराखंड के लोगों को पहाड़ की याद दिलाई है, चाहे शहर में बैठे हुए लोग हो, चाहे पहाड़ में बस में कोई सफ़र कर रहा हो, इनके गीतों को अक्सर लोग सुनते हैं। और मैं जिसकी बात कर रहा हूँ मेरे सामने है पूनम सती जी। बहुत बहुत स्वागत है दीदी आपका मेरे चैनल पे।
बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, आप लोग आए और मुझे अपने दर्शकों से रूबरू होने का मौका दिया।
आ, हम यहाँ पे आज संगीत की भी बात करेंगे, जो उत्तराखंड के सिंगर हैं उनके जीवन की भी बात करेंगे और आगे क्या सोचते हैं हमारे जो हमारे गायक हैं, आगे क्या उनका फ्यूचर प्लान है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। हर चीज़ के पहलू पे हम जाएंगे। दीदी सबसे पहले मैं आपसे थोड़ा डिटेल में आपके जो गांव हैं, जो ससुराल मायका, थोड़ा उनके बारे में दर्शकों को पता लग जाए कि कहाँ से आप रहने वाले हैं।
जी जी आ, मैं मायके से, वैसे जो मेरा गांव पड़ता है, मैं बिलोंग करती हूँ यमकेश्वर ब्लॉक से, किमसार मेरा गांव है।
हम्म हम्म
और बचपन से वैसे मैं ऋषिकेश में ही रही हूँ, वहीं पैदा हुई हूँ, पर हम लोग गांव आते जाते रहते थे अपने।
हम्म हाँ हाँ।
दादाजी मेरे फ्रीडम फाइटर थे और पापा जी बहुत अच्छे ज्योतिषाचार्य हैं और मम्मी हाउस वाइफ है।
ओके। हम्म हम्म।
और मेरी शादी हुई चमोली डिस्ट्रिक्ट में।
चमोली में।
हाँ हाँ जो हाँ।
तो शादी यहाँ देहरादून में भी या पहाड़ से भी?
नहीं, देहरादून में ही हुई। रहते हम यहीं थे ना, पैदाइश हमारी यहीं हुई है, हस्बैंड भी इधर ही देहरादून में रहते थे।
देहरादून में भी। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
आ, पर यहाँ रह के भी जो मुझे पहाड़ों से लगाव है वो बचपन से था, क्योंकि जब <laughs> बिल्कुल जाते हैं हम अपने ससुराल वाले गांव भी जाते हैं, मायके वाले गांव भी जाते हैं।
बचपन से था। तो गांव जाते रहते हो? चलिए। हम्म। बहुत बढ़िया। और रहना भी चाहिए गांव से टचअप जो है। हम पहाड़ के लोग अगर पहाड़ के प्रति प्यार छोड़ दे तो मुझे लगता है जो है आ, वैसे भी वहाँ रह नहीं रहे, कम लोग रह रहे हैं, तो हमें ज़रूर अपने जाना चाहिए क्योंकि कई चीज़ें होती हैं, रोज़गार की वाली बात हम करें, हम जाएंगे दुकानों से कुछ चीज़ खरीदेंगे तो चलते रहना चाहिए।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
आ, सिंगिंग का जो शुरुआत है वो कब से हुई? थोड़ा सा आ जाइए वॉकिंग।
हाँ, सिंगिंग की शुरुआत जो हुई थी मेरी, वैसे तो मैं बचपन से कल्चर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करती थी स्कूल टाइम में।
हम्म हम्म।
आ, सपना तो था कि मैं डॉक्टर बनूं, क्योंकि मेरे पास वैसे साइंस के सब्जेक्ट थे, बट म्यूज़िक में भी इंटरेस्ट था, तो मैंने म्यूज़िक से भी प्रभाकर किया।
हम्म हम्म,
फिर उसके बाद मैंने म्यूज़िक से एमए किया मैंने ट्वेल्थ की, मैंने फिर से म्यूज़िक लिया मेरे को, क्योंकि म्यूज़िक में मैम जहाँ से मैं सीखती थी, मैम कहती थी कि आप इसमें भी अपना करियर बनाओ।
हाँ। हम्म हम्म।
तो ये मतलब एक शौकिया तौर पे मैंने शुरू करा था, कुछ ऐसा नहीं था कि मैं बहुत बड़ी सिंगर बनूं या कुछ ऐसी पहचान बनाऊं, बस पर मुझे अच्छा लगता था अपनी एक्टिविटी, ये कल्चर के लिए, अपना संस्कृति के लिए काम करना।
हम्म हम्म, अच्छा लगा।
तो जब मैं देहरादून आई तो यहाँ काफ़ी लोगों से जुड़ी, जीत सिंह नेगी जी से मिली सबसे पहली बार, तो उन्होंने एक धात संस्था में मुझे कार्यक्रम के लिए बुलाया था, तो उन्हें अच्छा लगा था मेरा आवाज़ सुनी उन्होंने, तो उन्होंने कहा बेटा आप अच्छा करते हो, आप उत्तराखंड के लिए भी करो।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
तो मैं मेरे को फिर वहीं से लगा कि मुझे अपने उत्तराखंड के लिए भी काम करना है।
काम करना चाहिए बिल्कुल।
जी।
अ, पहला अगर जो आपको मौका मिला गाना गाने का वो कब मिला?
आ, सबसे पहले तो वैसे मैंने काफ़ी जौनसारी एल्बम्स भी करे थे और फिर मैंने काफ़ी एल्बम्स अपने भी निकाले थे और पहला मैंने एक तेरी आँखों का आँसू करा था जो चंडीगढ़ में उसकी रिकॉर्डिंग हुई थी।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म।
उससे पहले देहरादून में भी काफ़ी स्टूडियो थे, गिरिदूत स्टूडियो था और म्यूज़िक मैटर था जहाँ हम छोटे मोटे प्रोजेक्ट करते रहते थे।
हम्म। हम्म।
फिर मैंने अपने और भी सॉन्ग्स निकाले, माया लगे, नीलिमा सॉन्ग निकाला, घिंगर की डाली है और इस तरह मैंने कई और भी काफ़ी सिंगर्स के साथ मुझे गाने का मौका मिला।
हम्म हम्म।
गजेंद्र राणा जी हैं।
आप काफ़ी टाइम से जो है उत्तराखंड में मुझे लगता है ये हमारे जो लोक गायक हैं काफ़ी टाइम से आप गाना गा रहे हैं और जो है लेकिन आपका जो मैंने चैनल देखा अभी शायद कुछ ही टाइम हुए हैं उसको खुले हुए तो इसके बारे में जानकारी नहीं थी या मतलब मन नहीं क्या खोलने का?
हम्म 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 हम्म। हाँ, वो ज़्यादा टाइम नहीं। हाँ, पहले मैं क्या करती थी कि अ, अपने जो सॉन्ग्स रिकॉर्ड करती थी, खुद अपने अ, पैसे वैसे लगाए मैंने खुद, मैंने कहा चलो करना चाहिए अपने लिए काम।
हम्म। हम्म।
पर मैं ये अपने सॉन्ग्स दूसरे चैनल्स को दे देती थी, मैंने कभी उनसे कोई पेमेंट भी नहीं लिया अपने सॉन्ग्स का।
अच्छा। हाँ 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 हाँ। वाह।
अ, मतलब खुद रिकॉर्ड किया और मैं दे देती थी, क्योंकि मुझे शायद इस चीज़ के बारे में जानकारी भी नहीं थी कि चैनल बनाओ इससे अर्निंग होती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अ, तो बाद में मुझे लगा कि जब मैं अपने जब मैं खुद से अपने पैसे लगा रही हूँ, खुद से अपने गाने कर रही हूँ, तो मुझे अपना चैनल बना लेना चाहिए।
बनाना चाहिए।
फिर
चलिए बहुत बहुत बधाई आपको। और जो है जो लोग इस समय ये वीडियो देख रहे हैं उनसे भी निवेदन करूंगा कि पूनम सती ऑफिशियल आपका यूट्यूब चैनल है तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे उत्तराखंड के जो सिंगर हैं अगर हम लोग इनका प्रोत्साहन नहीं बढ़ाएंगे तो कौन बढ़ाएगा। एक बटन दबाने से हमारी जेब से तो कुछ नहीं जाएगा, लेकिन एक हमारे जो बहन है जो एक सिंगर है उसको एक अच्छी पहचान मिलती है। अभी फ़िलहाल कोई नया गाना आने वाला है?
हाँ बिल्कुल, अभी एक माँ नंदा का गीत मैं कर रही हूँ।
हम्म।
इससे पहले भी मैंने तीन चार साल पहले बधाण की नंदा एक माँ नंदा का गीत गाया था, तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया था, काफ़ी सुनना पसंद करते हैं उसे, आज भी लोग स्टेज में सुनना पसंद करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो अभी बीच में मेरे कृष्ण भजन भी आए थे, एक शिव भजन मैंने शिवरात्रि में निकाला था।
हम्म।
और अभी मेरा अजय नौटियाल जी का अभी कल भी आपने झुमका गीत सुना होगा, कल भी हमारे नए गाने का एक शूट चल रहा था रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में, तो मैं बारिश की वजह से वहाँ जा नहीं पाई, पर कल फिर मैं स्टूडियो में एक नए गीत की डमी देने गई थी।
हम्म। हाँ हाँ। चलिए बहुत बधाई।
तो बहुत जल्द आप लोगों के सामने माँ नंदा का एक बहुत सुंदर सा गीत आप लोगों के सामने आने वाला है।
हम्म। अ, अगर मैं बात आपकी लाइफ की करूं तो जहां तक मुझे पता है प्रियंका मेहर जैसी सिंगर जो इस समय काफ़ी बड़ा नाम है उत्तराखंड में, उनको भी शायद आपने ट्रेनिंग दी है। तो कभी ऐसा नहीं लगता कि मैं भी सिंगर वो भी सिंगर, लेकिन थोड़ा जो फेमस वाली बात है थोड़ा सा आपको ऐसी फील आई कि ज़्यादा जल्दी उन्होंने टारगेट अचीव कर दिया?
नहीं नहीं, मुझे अच्छा लगता है। देखो, हम स्कूल टाइम में उनको सिखाते थे, कई बच्चों को सिखाते थे। खैर ऐसा मैंने कई स्कूलों में ट्रेनिंग दी है, सनराइज़ एकेडमी हो गई, S S G R R स्कूलों में बच्चों को सिखाया।
हम्म हम्म।
तो अपने सिखाए हुए बच्चे जब आगे जाते हैं तो अपने को खुशी होती है, बहुत अच्छा लगता है।
बढ़िया, हाँ हाँ। चलिए गीतों की हम शुरुआत करते हैं। आपके यूट्यूब चैनल पर तो काफ़ी गीत हैं और शायद और दूसरों के यूट्यूब चैनल के लिए भी आपने काफ़ी गीत गाए। कोई एक बेस्ट गीत हमारे दर्शकों को आपके माध्यम से।
अ, वैसे तो काफ़ी गीत हैं जो मुझे अच्छे लगते हैं, पर एक गीत जो मैंने श्री नरेंद्र सिंह नेगी जी के साथ गाया था, अ, वो एक प्रमोशनल सॉन्ग था बारडोली संस्था के लिए, न्यूजीलैंड में जो संस्था हुआ करती थी, वो दो लाइन का गीत एक था प्रमोशनल, बट मुझे वो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हमारे उत्तराखंड में जो प्रवासी भाई बहन हैं जो बाहर रहते हैं उत्तराखंड से, विदेशों में रहते हैं, तो उनके लिए वो गीत हमने गाया था।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ। हम्म, चलिए दो लाइन उसी गीत की हो जाए।
उत्तराखंडी प्रवासी भय बंदो जी रया जागी रया लगी बडोली, देवभूमि की रे बासी दीदी भूलियो जी रया जागी रया लगी बडोली। औणा छ तुमरी खुद बिसराणु, डांडी काठियों की याद दिलाणु, जन्म भूमि को रे बार देणु, तुम थे तुम्हारा गीत सुनाणु औणा छा। उत्तराखंडी प्रवासी भय बंदो जी रया जागी रया लगी बडोली, जी रया जागी रया लगी बडोली।
बहुत शानदार, और ये गीत वाकई में काफ़ी फेमस हुआ था ये गीत, लेकिन इस गीत के बारे में शायद मुझे लगता है लोगों को पता भी नहीं होगा कि ज़्यादातर लोगों को इसके जो मुख्य सिंगर हैं जिसमें फीमेल आवाज़ है वो आपकी आवाज़ है। कभी इस चीज़ का कोई मलाल हुआ कि जो है आवाज़ मेरी ना होते हुए भी जो है मुझे इतनी पहचान नहीं मिली उस गाने में?
आ, अब ये इसमें मैं क्या कहूँ कि इसमें गलती भी किसी की नहीं है, क्योंकि वहाँ पे जो कार्यक्रम होना था उसमें जाना किसी और को था, पर किसी वजह से शायद वो गा नहीं पाई उस गीत को या समय नहीं दे पाई, तो मुझे वो गाना पड़ा।
हम्म हम्म।
तो अब ये उन लोगों को ही मालूम है कि उसमें क्यों ऐसा हुआ था कि नाम नहीं दिया गया था, बट अब उसमें नाम है मेरा।
नाम है।
हम्म।
ठीक है, अ, अभी आपने हमें लगी बडोली वाला भी गीत गाया, एक आपका जो है अ, एक गीत नीलिमा वाला भी आया था आपका, शायद यूट्यूब चैनल पे आपका दूसरा गीत था शायद वो लगभग, है ना।
हाँ, दूसरा गीत था जी।
अ, अगर as a singer, as a professional singer मैं बोलूँ, ज़्यादातर मैंने देखा उत्तराखंड सिंगरों को छोड़ के दूसरे स्टेट के सिंगर होते हैं, काफ़ी इनकम वो लोग जनरेट कर लेते हैं।
हम्म, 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 हम्म।
हमारे उत्तराखंड के सिंगर भी क्या जनरेट हो जाती है इनकम ऐसे गीतों से? मतलब अगर आप कोई गीत रिलीज कर रहे हैं यूट्यूब पे?
प्रॉफिटेबल है या सिर्फ संस्कृति को बचाने का ही प्रयास फिलहाल?
देखो किसी किसी गीत में तो प्रॉफिट भी मिलता है बट किसी में नहीं मिलता।
स्पॉन्सर वगैरह मिलते हैं?
स्पॉन्सर मैंने तो कभी किसी की हेल्प नहीं ली स्पॉन्सर्ड में, मैंने अभी खुद ही किया है जो भी अपने चैनल के लिए काम किया है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो आ, पर मैं इस वजह से कभी काम नहीं किया कि मुझे कोई फ़ायदा हो या नुकसान हो। आ, मुझे ये अच्छा लगता था कि मुझे ऐसा लगता है कि रेगुलर हमें कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, है ना।
हम्म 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 हम्म।
फ़ायदे नुकसान की बात बाद में आती है। फ़ायदा, सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है कि हम, हमारे लोग हमें प्यार करते हैं, वो हमें कोऑपरेट करते हैं, हमें यही अच्छा लगता है।
हम्म हम्म।
कुछ कहीं फ़ायदा होता है, कहीं नुकसान भी देखना पड़ता है। अगर आप काम कर रहे हैं, सच में अपनी संस्कृति के लिए काम कर रहे हैं, तो उसमें फ़ायदा नुकसान फिर नहीं देखा जाता।
नुकसान भी पड़ता है। कोरोना का असर हुआ जो है, कुछ जो हमारे साहित्य कलाकार हैं, लोक गायक हैं, उनकी जो आजीविका पे असर पड़ा कोरोना से?
बिल्कुल, कोरोना का जो सबसे बड़ा संकट हमारे कलाकारों पे पड़ा था, कुछ होटल लाइन के लोगों पे पड़ा था, तो अभी भी है उसका। देखो इस समय कार्यक्रम सब बंद ही है, पर हम लोग फिर भी काम कर रहे हैं अपने कल्चर के लिए, अपने गीत निकाल रहे हैं।
हम्म हम्म।
मतलब सबसे ज़्यादा जो संकट इस समय मुझे लगता है कलाकारों पे ही पड़ा है।
कलाकारों पे ही पड़ा है।
हम्म।
अ, तो दोस्तों इस समय हम पूनम सती जी के साथ हैं, देहरादून में उनके आवास में हैं। पहाड़ की एक बहुत बड़ी पीड़ा है कि पहाड़ के नाम पे लोग पैसा कमाना चाहते हैं, पहाड़ के नाम पे लोग राजनीति करना चाहते हैं, पहाड़ के नाम पे लोग गीत बनाना चाहते हैं, लेकिन पहाड़ में कोई रहना नहीं चाहता। ऐसा क्यों?
देखो इसकी आ, कुछ ज़िम्मेदारी लोगों की तो कम है, बस सरकार की भी ज़्यादा है। क्योंकि मैं वहाँ पे अगर कोई रहना भी चाहे, अगर वहाँ पे स्वास्थ्य की सुविधाएँ नहीं है, वहाँ पर शिक्षा के लिए कुछ नहीं है, वहाँ बेरोज़गारी है, तो पहाड़ का बंदा कहना बहुत आसान होता है कि आप पहाड़ में रहो, पर पहाड़ के लिए करना भी पड़ेगा, क्योंकि इतने साल उत्तराखंड को बने हुए हो गए हैं।
हम्म। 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 जाओ। हम्म। हम्म।
पर मेरी जितनी भी सरकार है सबसे विनती है कि प्लीज़ आप पहाड़ के लिए, युवाओं के लिए कुछ करें, क्योंकि मुझे नहीं लगता किसी को अपना घर छोड़ना अच्छा लगता होगा।
हम्म। हम्म हम्म।
क्योंकि हम भी आज जहाँ रहते हैं, जैसा भी है, हमें उस घर से लगाव होता है, उस जगह से लगाव होता है। सुविधाएँ, सुविधाएँ के लिए इंसान बाहर जाता है, शिक्षा के लिए बाहर जाता है, क्योंकि हमारे जो पहाड़ के नौजवान हैं वो बहुत ही टैलेंटेड, बहुत ही बुद्धिमान और बहुत मेहनती हैं, पर उन्हें जब सब चीज़ें वहाँ पे नहीं मिलती तो मजबूरी में अपने बूढ़े माँ बाप को भी छोड़ के जाना पड़ता है, अपने बीवी बच्चों को छोड़ के वो बाहर जाते हैं।
सुविधा। हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो मुझे नहीं लगता किसी को अच्छा लगता होगा, ये सबकी मजबूरी है।
हम्म।
तो इसके लिए
हम्म, ठीक। पति आपके अ, ज्योतिष हैं और आप सिंगर हैं, कोई मैच तो कहीं से नहीं खा रहा, ये जो है ये रिश्ता क्या कहलाता है वही वाली बात है। लेकिन अ, बहुत बढ़िया। अ, थोड़ा सा अगर आप सिंगिंग की और अ, उनकी लाइफ की बात करें, आपका बच्चा भी है, डिस्टर्ब होती है, मतलब आपको भी कभी प्रोग्राम के लिए बाहर जाना होता है, उनको भी एक साथ जाना होता है, कैसे इस कंडीशन में मैनेज होता है?
बिल्कुल ही मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि उनका भी जो का, आ, काम होता है, अब मेरा भी जब प्रोग्राम होता है तो हमारे ना कई बार दोनों इवेंट हमारे साथ साथ ही होते हैं, क्योंकि उनका भी उस टाइम पे शादी ब्याह बहुत ज़्यादा होते हैं, बार त्यौहार में उनके पास बहुत काम आता है, उसी समय हम लोगों के प्रोग्राम होते थे।
हम्म हम्म। हम्म।
तो हमने बहुत मुश्किल से हम लोग एडजस्ट करके देख के चलते थे।
हम्म हम्म।
तो बस क्या <laughs> बस ठीक चल रहा है।
सही चल रहा है, मतलब बढ़िया है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है।
हस्बैंड का बहुत बड़ा सपोर्ट है।
और जो है दोस्तों पूनम सती जी एक ऐसी सिंगर हैं जिन्होंने बहुत अच्छी आवाज़ में अपनी प्रस्तुति पेश करके कई आ, मुझे तो लगता है शायद आपने कई चैनलों के लिए आ, गाया होगा गाना अभी तक, चाहे नीलिम नीलम कैसेट से लेके कई और चैनलों के लिए भी आपने गाना गाया होगा अभी तक मुझे।
हाँ बिल्कुल, एस डी प्रोडक्शन से एक मेरा झुमका गीत आया था, लोगों ने काफ़ी पसंद किया था। वो अजय नौटियाल जी और मेरा था।
हम्म। हम्म हम्म।
जैसे कि हमारे पहाड़ में कहते हैं ना, जेठ की बहुत वो मानते हैं, है ना, तो उसी हाँ हाँ छौ जिसे बोलते हैं, है ना, तो उसमें पहाड़ की एक नारी का वो था कि मतलब वो झिझक रही है अपने जेठ लोगों के सामने कि मैं कैसे, कहते हैं हमारे पहाड़ों में जब कोई खुशी का माहौल होता है, झुमका थड़िया चौफला ये सब लगाते हैं झूमर लोग, तो उस पर आधारित वो गीत था।
हाँ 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 बिल्कुल, छोड़ भी नीचे दूर दूर बेटा, हाँ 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 हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो ये गाया मैंने, माया लेगे गाया था पूर्णा फिल्म्स के लिए, और हार्दिक फिल्म्स में एक गीत आया था।
हम्म। हिंदी गाने भी ट्राई करें कभी?
मैं हिंदी शुरुआत में मैं हिंदी ही गाती थी, मतलब कभी स्टेज में जब मुझे गाने को मिलता है, उसके बाद मुझे लगा कि मुझे अपनी संस्कृति, अपने गढ़वाल के लिए काम करना चाहिए।
हम्म।
हम्म।
अगर मैं एक हिंदी सॉन्ग गाने के लिए कहूँ तो?
बिल्कुल आपको सुनाएंगे <laughs> हिंदी कीजिए।
एक हो जाए फिर एक गाना।
तुझसे नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, हो हैरान हूँ मैं, तेरे मासूम सवालों से परेशान हूँ मैं, हो परेशान हूँ मैं, जीने के लिए सोचा ही नहीं, दर्द संभालने होंगे, मुस्कुराऊं तो मुस्कुराने के कर्ज उतारने होंगे, मुस्कुराऊं कभी तो लगता है जैसे होठों पे कर्ज रखा है, तुझसे नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, हो हैरान हूँ मैं।
क्या बात, क्या बात, मज़ा आ गया यार बिल्कुल। जो है जो आवाज़, जो गाना ही रिकॉर्डेड भी गाना, मुझे लगता है कि बिल्कुल मैचिंग फ्लो पे आप गा रहे थे, बहुत शानदार। और मैं चाहता हूँ कि हमारे उत्तराखंड के जो सिंगर हैं, पवनदीप को आप देख लीजिए, ठीक है, आज वो एक अच्छे खासे मंच पे हैं।
हम्म।
तो आ, मुझे तो लगता है कि सिर्फ मंच पे जाके आपको परफॉर्मेंस देने की बजाय आप खुद भी अपना ट्राई करिए, क्योंकि अगर मैं हरियाणा के सिंगरों की बात करूं, मैं पंजाबी सिंगरों की बात करूं, तो ऐसा नहीं है किसी बड़े-बड़े मंच इंडियन आइडल वगैरह में उन्होंने खुद के गाने रिलीज करे हैं और आज अच्छा खासा नाम कमाया। खुद के गाने हिंदी में क्यों नहीं रिलीज करते उत्तराखंडी सिंगर? कोई भी डर है क्या कि उत्तराखंड के लोग प्यार नहीं देंगे?
आ, मैंने शुरुआत में दो हिंदी भजन ही निकाले थे जब मेरी रिकॉर्डिंग हुई थी।
हम्म।
हिमालयन फिल्म्स को हमने दिए थे वो गीत। तो मतलब आ, मुझे बहुत से लोग कहते हैं कि आप हिंदी भी गाइए, पर वही मैं सोचती हूँ कि लोग इसे एक्सेप्ट करेंगे, वो कहेंगे अगर आप उत्तराखंडी गायिका हो आपको, खैर पर मैं कोशिश करूँगी, बाकी उसके बाद तो ऐसा नहीं है कि सब लोग नेगेटिव ही कहेंगे, कुछ लोग अप्रिसिएट भी करेंगे।
हम्म। हाँ हाँ। अभी करेंगे। हम्म। तो दोस्तों मेरे साथ पूनम सती जी थी। लास्ट सवाल आपसे पूछूंगा, उत्तराखंड सरकार से कितना फ़ायदा मिलता है जो हमारे लोक कलाकार हैं?
फ़ायदा फ़ाय देखिए अभी कोरोना काल में तो कुछ हेल्प नहीं मिली थी कलाकारों को लिए।
हेल्प मिलती है
अब कुछ शुरू किया है कि वो पर आर्टिस्ट को कुछ देंगे शायद पर मंथ दो हज़ार के लिए बोला था, बट मुझे नहीं लगता दो हज़ार में किसी कलाकार का कुछ चलता होगा, क्योंकि इस समय महंगाई बहुत ज़्यादा है।
किसी का? हाँ, तो चलता होगा।
वो भी मतलब अभी एक साल से हमें कुछ भी नहीं मिला था, एक डेढ़ साल से जब से कोरोना काल था।
हम्म हम्म।
तो अब वो शुरू होगा, कब वो मिलेगा वो हमें भी नहीं मालूम।
हम्म हम्म। लेकिन शुरुआत मतलब करेगी शायद, अभी करेगी नहीं करेगी, कुछ हेल्प नहीं मिली।
तो अभी तो कोई ऐसी हाँ मतलब इतने टाइम से तो कुछ हेल्प नहीं मिली। हम्म।
तो पूनम जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे Channel पे अपना समय देने के लिए। जाते जाते जो है आपके माध्यम से हम सिर्फ लोकगीत की बात करेंगे, आप थड़े गीत, चौपाल, मांगल, एक गीत जाते जाते आपके माध्यम से।
ठीक है, मैं आपको आ, एक लोकगीत सुनाना चाहूँगी।
हम्म।
झिंगर की डाली आपने सुना भी था, मेरा पहला अपने Channel का वो गीत था।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ।
हम्म, ननी ननी घींगर की डाली, हाँ ननी ननी घींगर की डाली, झुम्पा कैल तोड़दा, गांव का प्रधान मा पूछा झुम्पा कैल तोड़दा, ननी ननी घींगर की डाली, झुम्पा कैल तोड़दा, गांव का प्रधान मा पूछा झुम्पा कैल तोड़दा, गदे न की लोड़ीदा, गदे न की लोड़ीदा, गदे न की लोड़ीदा, गदे न की लोड़ीदा, बाटा का बटोए दादा, बाटा का बटोए दादा, तू डाली ना तोड़ीदा, जनी ननी घींगर की डाली, झुम्पा कैल तोड़दा, गांव का प्रधान मा पूछा झुम्पा कैल तोड़दा, ननी ननी घींगर की डाली, झुम्पा कैल तोड़दा, गांव का प्रधान मा पूछा झुम्पा कैल तोड़दा।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत शानदार गीत। और दोस्तों फिर मैं कहूँगा पूनम सती ऑफिशियल, मैं अपने Channel के लिए नहीं बोलूँगा, लेकिन पूनम सती जी के Channel को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो शेयर करिए। सोशल मीडिया एक ऐसा माध्यम है, हमारे सिंगरों को एक नई पहचान, नया आयाम मिल सकता है सिर्फ आप लोगों की एक छोटी सी मदद से। तो फिर हम किसी दूसरे शख्स के साथ आप लोगों को मिलवाएंगे, उनके जीवन के बारे में बताएंगे। देखते रहेगा मेरा Channel Pahado Ka Raahi। जय भारत, जय उत्तराखंड।